दोस्तों, अगर आपने अपने Instagram Account कभी भी डीएक्टिवेट किया था, काफ़ी टाइम हो चुका है या फिर अभी 10 दिन पहले डीएक्टिवेट किया था और आज आप उसको Reactivate कर रहे हैं, मतलब फिर से यूज करना चाहते हैं, तो आपको प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आपका अकाउंट एक्टिवेट ही नहीं हो रहा है, डीएक्टिवेट पड़ा हुआ है। आप समझ रहे हैं कि मेरा अकाउंट डिलीट तो नहीं हो गया परमानेंटली। तो आज की वीडियो में आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि अगर आपका अकाउंट डीएक्टिवेट करने के बाद Reactivate नहीं हो रहा है तो कैसे उसको Reactivate करेंगे, कैसे इस प्रॉब्लम को दूर करेंगे, आपको अकाउंट यूज करना है, परमानेंटली डिलीट करने से होने से कैसे बचाना है उसको। तो वीडियो को ध्यान से देख लेना, बिल्कुल फुल वॉच कर लेना और चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो यहाँ पर सबसे पहले इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो मेरा अकाउंट अभी यहाँ पर लॉगिन है। सबसे पहले मैं इस अकाउंट को आपको डीएक्टिवेट करके दिखाऊंगा। डीएक्टिवेट करने के बाद वापस Reactivate करके दिखाऊंगा कि कैसे Reactivate होता है, क्योंकि आप लोगों को डीएक्टिवेट करने के बाद प्रॉब्लम आ रही है ना। तो डीएक्टिवेट करते हैं। पहले प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक किया, अब राइट साइड में थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है और सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में जाना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में जाने के बाद आपको नीचे नीचे हेल्प में जाना है। हेल्प में जाने के बाद आपको फोर्थ नंबर पर ऑप्शन मिलेगा हेल्प सेंटर का, हेल्प सेंटर में जाना है। और आपको एक चीज़ बता दूं, ये जो प्रोसेस बता रहा हूं अकाउंट डीएक्टिवेट करने का, काफ़ी सारे लोग बोलेंगे भाई हमने अकाउंट डीएक्टिवेट यहाँ से नहीं किया था, दूसरा प्रोसेस है बिल्कुल शॉर्ट प्रोसेस, तो वो प्रोसेस बिल्कुल गलत है। अगर आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट करने जा रहे हैं तो इसी प्रोसेस से करें, क्योंकि उस प्रोसेस से, जो छोटे वाले प्रोसेस से अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट करेंगे तो उस प्रोसेस से आपका अकाउंट कभी भी Reactivate हो जाएगा, डीएक्टिवेट होगा या फिर नहीं होगा, आपको प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो ये प्रोसेस मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको। हेल्प सेंटर में जाने के बाद आपको राइट साइड में थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। अब जाना है आपको मैनेज your account में, जो सेकंड नंबर पर ऑप्शन है मैनेज your account पर क्लिक किया। अब आपको फोर्थ नंबर, फाइव नंबर पर ऑप्शन मिलेगा डिलीट योर अकाउंट का, डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक किया। डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन मिलेगा temporarily deactivate your Instagram account, इस पर क्लिक किया। अब थोड़ा सा नीचे आ जाना है आपको, यहाँ पर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा डिलीट योर Instagram Account, जहां पर अकाउंट सेंटर लिखा हुआ है इसके जस्ट ऊपर है delete your Instagram account, blue colour में शो हो रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। डिलीट योर Instagram Account पर क्लिक करने के बाद एंड्रॉइड ऐप हेल्प पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद मोबाइल ब्राउजर हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, मोबाइल ब्राउजर हेल्प पर क्लिक किया। अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पर यहाँ पर आपको डिलीट योर अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक कर देना है आपको, डायरेक्ट आप पेज पर पहुंच जाएंगे डिलीट वाले पेज पर। थोड़ा सा टाइम लग रहा है। डिलीट योर अकाउंट लिखा आ गया सामने, अकाउंट डिलीट वाले पेज पर आ गए हैं। अब इसी में आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट लिखा हुआ दिखाई देगा ब्लू कलर में, तो आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक किया। अब हम रिडायरेक्ट हो गए हैं अपने अकाउंट डीएक्टिवेशन वाले पेज पर। यहाँ पर आपको ऑप्शन दे देना है, मतलब एक रीजन दे देना है why are you deactivating your account, इस पर क्लिक किया, रीजन दे देना है this is temporary I will be back, ये वाला रीजन दिया। अब आपको यहाँ पर सेवन डेज लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके या तो आप यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात इनमें से कोई भी दिन सेलेक्ट कर लो कि भाई मुझे अपने अकाउंट को Reactivate कब करना है। ये तो ऑटो Reactivate हो जाएगा, आपको फिर प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी अकाउंट Reactivate करने की इनमें से अगर आप करते हैं तो। लेकिन लंबे टाइम के लिए करना चाहते हैं तो डोंट ऑटो Reactivate सेलेक्ट करना। अब मैं अपने पासवर्ड को यहाँ पर डाल देता हूँ, अकाउंट डीएक्टिवेट करके दिखाता हूँ। पासवर्ड डाल देते हैं, पासवर्ड डालने के बाद आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। अब यस पर क्लिक करना है। यस पर क्लिक करते ही मेरा अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा। दिखाता हूँ, थोड़ा सा टाइम लग रहा है। देख सकते हैं अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो चुका है। मैं डायरेक्ट लॉगिन पेज पर आ गया हूँ, तो मेरा अकाउंट यहाँ से डीएक्टिवेट हो चुका है। लॉग आउट हो गया, समझो डीएक्टिवेट हो गया। अब मैं आपको देखकर चलता हूँ अपने Instagram Account के लॉगिन पेज पर आ गए हम। तो अब आपको Reactivate कैसे करना है, आपका दूसरा अकाउंट लॉगिन है तो उसको लॉग आउट कर देना। आपको कुल मिलाकर लॉगिन पेज पर आ जाना है। हो सकता है यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन दिख रही हो, अगर नहीं दिख रही तो आपको लॉगिन पेज दिख रहा होगा। तो यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा गेट हेल्प लॉगिंग इन का। आपको mobile number, user name, password वगैरह कुछ नहीं डालना अभी। सबसे पहले आपको गेट हेल्प लॉगिंग इन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर इस पर क्लिक किया, यहाँ पर आपको अपने अकाउंट को पहले सर्च करना है, आपका अकाउंट है कौन सा। पहली बात तो आपने लंबे टाइम के लिए किया होगा तो आपको हो सकता है अकाउंट मिल भी नहीं रहा हो। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर, पास, वो ईमेल आईडी या फिर यूजर नेम कुछ भी डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अपना यूजर नेम डाल देता हूँ। यूजर नेम आप डाल देना, मोबाइल नंबर डाल देना, फिर ईमेल आईडी डाल देना। मैं यूजर नेम डाल देता हूँ। यूजर नेम डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते मेरा यूजर नेम शो हो गया, लेकिन अकाउंट शो हो गया, मतलब फोटो शो, शो नहीं हो रही है क्योंकि मैंने अकाउंट डीएक्टिवेट किया है। पहले तो यहाँ पर फोटो शो होती थी, पहले मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाई हुई है Reactivate कैसे करते हैं अकाउंट, तब यहाँ पर फोटो शो होती थी, मुझे पता चल जाता था मेरा कौन सा अकाउंट है। लेकिन अब सिर्फ यूजर नेम शो हो रहा है, फोटो शो नहीं हो रही है। तो आपको क्या करना है, सेंड एन एसएमएस पर क्लिक कर देना है। आपके पास एक एसएमएस भेज देंगे, उससे आप अकाउंट में लॉगिन हो सकते हैं। सेंड एन एसएमएस पर क्लिक किया। अब यहाँ पर this number because your score setting enter your user name और ईमेल इंस्टेड, पर यहाँ पर एसएमएस तो सेंड नहीं हो रहा है। कैंट रीसेट योर पासवर्ड पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर आ गए हैं। मोबाइल नंबर पर एक कंफर्मेशन कोड भेजेंगे। ये मुझे मोबाइल, अगर आपके पास मोबाइल नंबर याद है पहले तो मोबाइल नंबर से अकाउंट पता चल रहा है तो मोबाइल नंबर से आप अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन मुझे मोबाइल नंबर पता नहीं था तो मैंने यूजर नेम डाला है। अब कैंट रीसेट योर पासवर्ड पर क्लिक किया तो मोबाइल नंबर सामने यहाँ पर शो हो गए हैं। अब मोबाइल नंबर पर सेलेक्ट किया, अब फोटो भी यहाँ पर शो हो गई है। मेरा ये वाला अकाउंट है जो मैंने अभी आपको डीएक्टिवेट करके दिखाया था। अब नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही मेरे पास मोबाइल नंबर पर कोड आएगा। मैं अब आपको अभी कोड दिखाता हूँ। कोड डालने के बाद अकाउंट आपका लॉगिन हो जाएगा। कोड मेरे पास आ गया है, कोड डाल देते हैं। अब कंफर्म पर क्लिक कर देते हैं तो देख सकते हैं मेरा अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो गया है। कुल मिलाकर आपको अपने अकाउंट को लॉगिन करने के लिए कुछ ऐसा ट्राई करना है, या तो पासवर्ड रीसेट कर लो या फिर फॉरगॉटन पासवर्ड पर क्लिक करके मतलब अपने मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से लिंक लेके या फिर पासवर्ड को चेंज करके किसी भी तरह से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाओ। बस अकाउंट लॉगिन हो गया, समझो एक्टिवेट हो गया। अकाउंट लॉगिन करने के बाद आपका अकाउंट डीएक्टिवेट नहीं रहेगा, वो एक्टिवेट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। आपने अकाउंट टेम्परेली डीएक्टिवेट किया है तो परमानेंटली डिलीट कैसे होगा? तो बस आपको किसी भी तरह से अकाउंट को मतलब लॉगिन करने का प्रयास करना है। लॉगिन होने के बाद आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ से नहीं होता है तो क्रोम ब्राउजर में ट्राई करना, क्रोम ब्राउजर में ट्राई करने के बाद एप्लीकेशन में ट्राई करना, फिर आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। और कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे comment जरूर कर देना, मैं comment में आपकी हेल्प करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।